Hello friends, welcome back to real quick analysis channel. चलिए अब जल्दी से चर्चा करते हैं हम अपने आज के RealQuickAnalysis की।
हमारी आज की वीडियो को स्पोंसर किया है विपिन जी ने। हमें सपोर्ट करने के लिए आपको धन्यवाद। जैसा कि दुनिया के कई हिस्सों में विभिन्न चरणों में कोरोना की लहर चल रही है, कोरोना प्रभावित देशों के बीच आपसी समन्वय को स्थापित करने के लिए कनाडा ने मिनिस्ट्रियल ग्रुप ऑन कोविड 19 के रूप में एक प्लेटफॉर्म का विकास किया है। इस प्लेटफॉर्म के जरिए न केवल कोरोना वैक्सीन के लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आपसी सहयोग को बढ़ाने की कोशिश हो रही है, बल्कि साथ ही साथ यह निश्चित करने पर भी जोर दिया जा रहा है कि यह वैक्सीन सभी को समान रूप से मिलनी चाहिए। भारत की तरफ से पहली बार इस फोरम में हिस्सा लिया भारतीय विदेश सचिव ने। जाहिर है बिना भारत के तो दुनिया की वैक्सीन की जरूरत को पूरा नहीं किया जा सकता है। एनीवे, जबकि इस प्लेटफॉर्म पर भविष्य के लिए तैयारी हो रही है, हाल ही में गुजरे हुए भूतकाल को याद करते हुए कनाडा के विदेश मंत्रालय ने न केवल भारत का स्वागत किया, बल्कि यह बात भी हाईलाइट की गई कि किस प्रकार भारत दुनिया भर की दवाओं और वैक्सीन की जरूरतों को पूरा कर रहा है। आपको शायद ध्यान में हो, जब कोरोना ने कोहराम मचाना चालू ही किया था, तब भारत ने अपनी जरूरत को किनारे पर रखते हुए दिल खोलकर दुनिया भर में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन बांटी थी। उस दौरान भारत ने कनाडा को 50 लाख एच सी क्यू गोलियां भेजी थी। यह बात अलग है कि बाद में इस बात पर ही विवाद छिड़ गया कि एच सी क्यू कोरोना के खिलाफ कारगर है या नहीं। फिर भी उस समय जब दुनिया के सामने कोरोना का अंधकार था, तब भारत से भेजी गई इन गोलियों ने ही आशा का दिया जलाया था। शायद यह एक प्रमुख कारण है कि आज हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार कोविड के खिलाफ लड़ाई में साथ देने के लिए कनाडा भारत को धन्यवाद दे रहा है। और ऐसा नहीं है कि दूसरों का भला करने की भारतीय संस्कृति केवल कनाडा तक सीमित है। दो दिन पहले की ही तो बात है जब भारत ने अफगानिस्तान के राजदूत ने आधिकारिक रूप से भारत को धन्यवाद दिया, क्योंकि जब भारत की कोरोना के साथ लड़ाई जोरों पर थी, तब भी भारत ने अप्रैल से सितंबर महीने के लिए पिचहत्तर हजार मीट्रिक टन गेहूं अफगानिस्तान को दान स्वरूप दिया था। आपातकाल में अफगानिस्तान की मदद करके भारत ने एक बार फिर सिद्ध किया कि भारत अफगानिस्तान का सच्चा दोस्त है। और हाँ, अफगानिस्तान के प्रति भारत का यह रवैया कोई सरकारी रस्म अदायगी नहीं है, क्योंकि यह जो दान दिया जा रहा है उसका बिल इंडियन टैक्स पेयर्स के सर पर ही फटा है।
इस प्रकार Afghanistan की फूड सिक्योरिटी निश्चित करने का पूरा श्रेय भारतीय किसानों और आम नागरिक को भी जाता है। आपको यह खबर शायद छोटी मोटी लग रही हो, इसलिए यहाँ पर हाईलाइट करना जरूरी है कि Afghanistan को गेहूं के आटे की सप्लाई मुख्य रूप से पाकिस्तान से होती है, लेकिन आजकल पाकिस्तान गेहूं के दाने दाने को इतना मोहताज है कि वह स्वयं रूस से गेहूं इंपोर्ट कर रहा है। कहने का मतलब यह है कि इस समय Afghanistan को भारत ने जो गेहूं दान में दिया उसकी वैल्यू कहीं ज़्यादा है। देख लीजिए साहब, भारत मौके पर Afghanistan के लिए इतना अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ इस सकारात्मक खबर को कवर करने का किसी के पास समय नहीं है। तभी तो पाकिस्तान जैसे प्यादे यह कह पाने की जुर्रत कर पाते हैं कि Afghanistan में शांति को सबसे बड़ा खतरा भारत से है। इसी बीच आपको समझ आ गया होगा कि चाबहार पोर्ट से जो गेहूं Afghanistan को सप्लाई किया जाता है उसमें से अधिकतर गेहूं Afghanistan को डोनेशन के स्वरूप दिया जाता है। तीन सप्ताह पहले की ही तो बात है जब चाबहार पोर्ट को जाने वाले माल की भारतीय पोर्ट पर हैंडलिंग मूवमेंट और रिटेल चार्जेस में भारत सरकार ने 40% डिस्काउंट एक और साल के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया था। पॉइंट सिंपल है, यह जो भी डिस्काउंट दिया जा रहा है उसका बकाया बिल भी इनडायरेक्टली भारत की जनता ही भर रही है। दूसरे शब्दों में आज ईरान जो चाबहार पोर्ट को लेकर इतराता है उसे कायदे से Afghanistan की तरह भारत को धन्यवाद देना चाहिए। लेकिन समय समय पर हम सभी ने देखा है कि थैंक यू बोलना तो छोड़िए, उल्टा ईरान से ज़्यादातर हमें अपने लिए नेगेटिव न्यूज़ ही सुनने को मिलती है। एनीवे, जबकि कनाडा और Afghanistan दोनों भारत की भूरी भूरी प्रशंसा कर रहे हैं, तो यह सकारात्मक खबरें अखबारों के पन्ने में ही दम तोड़ देती हैं। हाँ, भगवान ना करे यदि कनाडा और Afghanistan भारत के खिलाफ हल्की सी भी कुछ बयानबाजी कर देते तो हमारे यहाँ अभी तक ब्रेकिंग न्यूज़ का भूकंप आ जाना था। वैसे अच्छी बात यह है कि भले ही भारत नेकी कर दरिया में डाल देता हो, लेकिन हमारे यहाँ अच्छे कामों की कम से कम कुछ मित्र देश कद्र तो करते हैं।
सो फ्रेंड्स, आई होप आपको हमारा आज का एनालिसिस पसंद आया हो। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक करके आगे शेयर ज़रूर कीजिए। साथ ही ऐसे ही और नए एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।